जहरा अपनी खूबसूरती की वजह से लगातार लाइम लाइट में रहती है। उनके फैन्स उन्हें हॉलिवुड हसीनाओं से भी ज्यादा खूबसूरत बताते हैं। भी ज्यादा खूबसूरत बताते हैं। बता दें कि जहरा पर पहली बार लोगों की नजरें टोक्यो ओलम्पिक के दौरान पड़ी थी बता दें कि जहरा पर पहली बार लोगों की नजरें टोक्यो ओलम्पिक के द जहरा गुनेज जन्म 7 जुलाई 1999 एक तुर्की पेशेवर वॉलिबॉल खिलाडी है वह 197 semi, 6 feet 6 inch, लंबी और 84 kg, 185 pound की है और middle blocker position में खेलती है वर्तमान में वह वाकिफ बैंक इस्तांबूल के लिए खेलती है और तुर्की महिला राश्ट्रिय वॉलिबॉल टीम की सदस्य है 2. Head Sport TFF के प्रतिनिधी हसन बोजकुर्तर ने याद दिलाया कि राश्ट्रिय महिला वॉलिबॉल टीम की खिलाडी जहरा गुनेस ने हेटे की सिरेन की जर्सी पहनी हुई थी जिसने भूखंप में अपनी जान गमवा दी थी और कहा प्रिय जहरा अब तुम हेटे की बेटी हो हेटे स्पोर TFF के प्रतिनिधी हसन बोजकुर्तर जिन्होंने रीवा हसन, दोगान नेशनल टीम्स, कैम्प और टार इस बात पर जोर देते हुए कि एक शहर के रूप में आबादी का वन थर्ड हिस्सा हटे में नहीं है बोजकुर्तर ने कहा, इसलिए हमें छोड़ दिया गया, वे दूसरे शहरों में चले गए हमें छोडने वाले लोगों की संख्या 24,000 है भूकम्प में लगभग 50,000 लोग मारे गए लोग, जिन लोगों ने अपनी जान गमवाई, उनमें से आधे लोग हेटे में मारे गए शिफ्ट के कारण हमारे स्टेडियम में लागा का राहत दना चाहता आर अपन तूट हुए मैदान को फिर से हासिल करना चाहते है मनोबल उन्होंने कहा ए नेशनल महिला वालीबॉल टीम की खिलाडी जहरा गुनेश का जिक्र करते हुए जो FIWB 2024 नेशन्स लीग में चैंपियन बनी, हसन बोज गुर्तर ने अपने शब्दों को इस प्रकार समाप्त किया हम यहां जहरा गुनेश को सबसे बड़ा धन्यवाद देते हैं हेटे? वाँ हेटे के जीवन के लिए मुझे आशा है कि हेटे स्पोर की सफलता के साथ हम दोनों लोगों को प्रेरित करेंगे और लोगों की हमारे शहर में आने की इच्छा बढ़ाएंगे यहां से हम कहते हैं कि हेटेली हेटे को मत छोड़ो हमारा हाथ पकड़ो मैं मैं उन सभी को धन्यवाद देना चाहता हूँ जिन्होंने आर्थिक और नैतिक रूप से हमारा समर्थन किया जहरा गुनेज तुर्की की एक प्रतिभाशाली वॉलिबॉल खिलाडी है 24 वर्षी ये प्रतिभाशाली एथलीट का जन्म 7 जुलाई 1999 को कार्तल तुर्किये में हुआ था वह लगभग 6.6 इंच लंबी है उन्होंने अपने करियर की शुरुआत वर्ष 2021 के ओलंपिक खेलों से की वह महिला वॉलिबॉल क्वार्टर फाइनल के दौरान प्रमुखता से उभरी उस समय उनकी टीम क्वार्टर फाइनल में में दक्षन कोरिया से हार गई थी अपनी उलेखनिय उपस्थिती और कौशल के लिए वह सोशल मीडिया संसनी बन गई वेस्टल वीनस सुल्तान लीग के 2017-18 सीजन में जो वेस्टल द्वारा प्रायोजित तुर्की की शामिल हुई तब से वह FIVB Volleyball महिला राश्ट्री ये लीग में प्रतिस्परधा कर रही है 2021 में उन्हें FIVB महिला क्लब विश्व चैंपियन्शिप में सर्वश्रेष्थ मध्य अवरोधक का खिताब दिया गया उन्होंने अपने उत्पादों के विपणन के लिए कुछ बहुत बड़ी कमपनियों के साथ भी सहयोग किया है लोरियल और मर्सिडीज जैसे लोकप्रिय ब्रैंड इंस्टाग्राम के अलावा वह पुरसकार से भी सम्मानित किया गया बाद में 2016 में उन्होंने FIVB World Grand Prix में भी भाग लिया उसके बाद उन्हें तुर्की की महिला U20 टीम में भी नामित किया गया उन्होंने मेक्सिको में 2017 FIVB Volleyball महिला चैंपियनशिप में भाग लिया टूर्णामेंट में उन्हें सर्वश्रेष्ट मध्य अवरोधक माना गया वह 2018 में तुर्की महिला टीम में शाम